आप जिस शब्दावली का इस्तेमाल किया गया है वो ये है कि हमारे पास क्रेडिबल एलिगेशन, मतलब कि एक आरोप लगा है उसको हम क्रेडिबल मानते हैं, ठीक है, एक आरोप है ना, आप उसके बेसिस के ऊपर आप ये कहते हैं कि कुछ लिंक्स हो सकते हैं भारतीय अधिकारियों के साथ, उसके ऊपर आप ये इतना बड़ा आप बयान दे देते हैं, दाग देते हैं। आपकी जो विदेश मंत्री हैं वो ये कहती, वो भी इसी टाइप की बात करती हैं और वो फिर ये कहती हैं कि अगर ये जो आरोप हैं ये सच्चे साबित हुए फिर ये तो बहुत संगीन मामला है। आपने भारतीय अधिकारी को अपने देश से देश निकाला दिया एक केवल आरोप के ऊपर जिसका आपके पास कोई प्रमाण नहीं है। फिर ये बात करते हैं कि हमारे पास इंटेलिजेंस है, इंटेलिजेंस आपके पास इसकी तो है, और वो जो तमाम जो दहशतगर्द या माफिया के लोग या जो हथियारों की तस्करी करते हैं, जो canada में बैठ के भारत में कत्लेआम करवाते हैं और ओपनली क्लेम करते हैं अपने फेसबुक और ट्विटर के अकाउंट पे कि हमने ये काम करवाया है, और छाती ठोक करके बोलते हैं कि हमने ये काम करा है या हमारे कारिंदों ने ये काम करा है, या जो स्मगलिंग कर रहे हैं ड्रग्स की पाकिस्तानियों के साथ मिलकर के, उसमें आपकी जो इंटेलिजेंस है वो क्या घास चरने चली जाती है? उस समय आपकी इंटेलिजेंस काम नहीं करती। आपको भारत सरकार ने कई बारी अवगत करवाया है कि ये कार्रवाइयां हो रही हैं, उस पर आपके मुंह में दही जमा रहता है, आपकी इंटेलिजेंस होने गई होती है। आपकी इंटेलिजेंस ऐसी थी और आपकी इन्वेस्टिगेशन इतनी अच्छी है कि आपके देश के 250 से ऊपर लोगों का कत्लेआम किया जाता है एक जहाज में बम रख के, और आप किसी को कन्विक्ट नहीं कर पाते और सबको आप छोड़ देते हैं। आपकी, और आप अब चाहते हैं कि हम ये माने कि आपकी ये बहुत अच्छा काम कारकर्दगी है आपके लोगों की, तो ये कैसे बात हो सकती है? आप से भारत सरकार ने कई बार आग्रह किया है कि देखिए भारतीय मूल के जो लोग हैं उनके मंदिरों के ऊपर हमला हो रहा है, उन पर आप ये इस स्लोगनियरिंग हो रही है, वैंडलिज्म हो रहा है, तमाम ये चीजें हो रही हैं, भारतीय दूतावास पे हो रहा है, भारतीय अधिकारियों को डराया धमकाया जा रहा है, यहां तक मारपीट की भी नौबत आ चुकी है। वहां पर आपकी इंटेलिजेंस होने गई होती है, वहां पर काम नहीं करती आपकी इंटेलिजेंस, जहां पर आपकी इंटेलिजेंस काम कर रही है। ये कैसे हो रहा है भाई? तो अब इन्होंने कदम उठाया है, मेरे ख्याल भारत सरकार ने अपने ताई एक कदम उठाया है और वो रिटेलिएशन की है। भारत सरकार ने तो सिरे से खारिज कर दिया ये जो भी आरोप लगाए। अब ये कोई ट्रूडो से पूछे या जो इनकी विदेश मंत्री हैं या जो बाकी सारे वो खालिस्तानी हैं वहां पर, आपस में गुरुद्वारों के ऊपर तो ये लड़ाई करते हैं, कत्लेआम भी करते हैं, गोलीबारी करते हैं एक दूसरे के ऊपर, मारपीट करते हैं, वो भी क्या भारत की एजेंट करवा रहे हैं क्या?
वो किस खाते में आता है? जो इनके यहाँ पर जितने जितने क्रिमिनल गैंग्स पकड़े गए हैं, सबके सब ये खालिस्तानी होते हैं। अच्छा, जितने यहाँ से लोग जाते हैं, वो उनको ये संरक्षण जो देते हैं, वो किसी ना किसी माफिया में इन्वॉल्व होते हैं। ठीक है, उनको कानून की, कानून व्यवस्था की जो प्रणाली है वो उससे भाग के यहाँ से गए हुए हैं वहाँ पर, उनको आप संरक्षण देते हैं, वो ये हरकतें करते हैं, वहाँ पर आपकी इंटेलिजेंस काम नहीं करती, यहाँ पर आपकी इंटेलिजेंस काम कर रही है। तो फिर भारत सरकार ने भी कदम उठाए हैं। बादम जब अगर आप भारतीय अधिकारी को बाहर निकालेंगे तो भारतीय सरकार भी करेगी, लेकिन मेरे ख्याल भारतीय सरकार ने एक और चीज आज अपने बयान में बोली है। उन्होंने कहा है कि आपके जो दूतावास के लोग हैं वो कई इस तरीके की कार्रवाइयों में मुलव्विस हैं जो भारतीय हितों के खिलाफ है। तो मेरा सवाल फिर भारतीय सरकार से ये होता है कि फिर क्या केवल एक अधिकारी को क्यों आपने बाहर निकाला? देश निकाला, फिर बाकियों को भी दीजिए। जो लोग भारतीय हितों के खिलाफ भारत के अंदर बैठ करके काम कर रहे हैं उनके खिलाफ आप और कदम क्यों नहीं उठा रहे? इनका जो एक दूतावास है या जो कॉन्सुलेट है इनका चंडीगढ़ में, वो क्या काम कर रहा है वहाँ पर? तो ये तो सवाल फिर उठेंगे ना, फिर ये सवाल उठने भी चाहिए। फिर इनसे सवाल जब अगर आप अगर इस उस पे आ गए हैं कि आप पब्लिकली एक निराधार चीज के ऊपर आप इतना बड़ा बयान दाग देते हैं, भारत सरकार का भी तो ये अधिकार बनता है कि आपके ऊपर फिर आपको आपकी जो कच्चा चिट्ठा है वो सबके सामने लेकर के आए, और शायद उस लिहाज से किया नहीं है जिस लिहाज से करना चाहिए था।
सर जिस तरीके से आप रिलेशन आप कैसे आगे देखते हैं, क्योंकि ये बहुत स्ट्रेन्ड हो चुके हैं टाइज भारत और canada के बीच में, आ, क्या हो सकता है आपके हिसाब से अब आगे क्या टाइमलाइन?
देखिए, बड़ा दुर्भाग्यपूर्ण है जो अभी तक हुआ है। मैं ये मानता हूँ कि बहुत ही ज्यादा दुर्भाग्यपूर्ण है, लेकिन इसकी सारी की सारी जिम्मेदारी जो है ये canada के ऊपर है और खास तौर पर ये ट्रूडो सरकार के ऊपर। इनकी अपनी आंतरिक राजनीति है जिसमें इन ये इनकी सरकार टिकी हुई है। आ, समर्थन जिनको इनको जरूरत है वो एक खालिस्तानी व्यक्ति है, उसकी पार्टी के समर्थन की इनको जरूरत है, ये उसके ऊपर टिकी हुई है इनकी सरकार। इनको ये डर है कि कहीं हमारी सरकार ना गिर जाए, तो एक तो इनकी आंतरिक जो कलह है राजनीतिक वो है। दूसरा, ट्रूडो की खुद की गवर्नेंस इतनी खराब रही है कि आज canada में इतने बुरे हालात हो गए हैं कि लोगों को खाने के लाले पड़ते जा रहे हैं, नौकरियाँ हैं नहीं, ग्रोथ रुक गई है, इन्फ्लेशन बहुत ज्यादा बढ़ चुकी है। अब इसने अटेंशन हटानी है वहाँ से और अपने आप को ये दिखाना है कि मैं बहुत अभी भी बड़ा तगड़ा लीडर हूँ। तो इससे अच्छा क्या हो सकता है कि एक मेरे पास यहाँ canada के अंदर भी सपोर्ट होगा, ये खालिस्तानी जो लोग हैं इनको भी मैं अपने अराउंड एकत्रित कर लूँगा। क्योंकि देखिए जो भारतीय, बाकी जो भारतीय हैं, चाहे वो सिख हो, हिंदू हो, मुसलमान हो, canada में उनकी बहुत बड़ी तादाद ऐसी है, वो राजनीतिक ये, ये गुंडागर्दी में नहीं पड़ते, ये, ये, ये इस, जिस तरीके की कार्रवाइयां, ये माफिया टाइप की कार्रवाइयां हैं ना इनकी, ये तो माफिया की तरह ऑपरेट करते हैं ये खालिस्तानी। तो बाकी जो नॉर्मल आदमी है वो तो माफिया नहीं है, वो उनको डराते हैं, धमकाते हैं, ये सब कुछ करते हैं, वो फिर उस तरीके से एकत्रित नहीं होते। भाई जो माफिया का बंदा होता है वो तो बहुत अच्छी तरह एकत्रित होकर बड़ा ऑर्गेनाइज तरीके से काम करता है। ये लोग वैसे करते नहीं है जो नॉर्मल लोग हैं, वो आम अपनी जिंदगी काटते हैं, लॉ एंड ऑर्डर को ऑब्जर्व करते हैं, कानून व्यवस्था को ताक पे नहीं रखते, अपना काम करते हैं, अपना कमाते हैं, खाते हैं, वो सब करते हैं। क्योंकि वो शोर नहीं मचाते, क्योंकि वो दहशतगर्दी नहीं करते, क्योंकि वो मारपीट नहीं करते, इसलिए आप उनको संजीदगी से नहीं लेते। लेकिन इनको आप लेते हैं और इनको आप यूज करते हैं अपनी राजनीति के लिए, तो एक वो बहुत बड़ा पहलू है जिसके करके अब रिश्ते बहुत हद तक खराब हो गए हैं। देखिए, अगर ये सिर्फ canada के अंदर रह करके कुछ बयानबाजी कर रहे होते, सब लोग इनको इग्नोर करते। प्रॉब्लम अब ये हो गई है कि इनकी तरफ से पैसा भी आ रहा है, इनके जो वहाँ पर लोग बैठे हुए हैं वो भारत में कुछ ऐसी पार्टीज हैं पंजाब में जिनको वो समर्थन भी करते हैं, पैसा भी भेजते हैं, आ, उनका एजेंडा भी ये चलाते हैं। अब मैं पार्टीज का नाम नहीं लूँगा, लेकिन सब समझ सकते हैं कि किस किस पार्टीज के साथ इन्वॉल्वमेंट है। वो भी वो इंटरफेरेंस नहीं है, वो इंटरफेरेंस के जुमरे में नहीं आता क्या? ठीक है। अच्छा, फिर जो इनके वहाँ पर लोग बैठे हुए हैं, ये जो टेररिस्ट या ये जो क्रिमिनल गैंग्स बैठे हुए हैं, वो वहाँ पर बैठ के यहाँ पर जैसे पाकिस्तानी नहीं करते थे या दाऊद इब्राहिम टाइप के लोग दुबई में बैठ करके मुंबई का माफिया चलाते थे, वही चीजें पंजाब में इन्होंने करनी शुरू कर दी हैं। हथियारों की तस्करी हो, ड्रग्स की तस्करी हो, वो सारी की सारी ये लोग करवाते हैं वहाँ से बैठ के, उसके पैसे बनाते हैं ये। जमीनों का हथियाना हो, वो सारा जो क्रिमिनल, जो भी क्रिमिनल लोग करते हैं, और फिर जो क्रिमिनल्स होते हैं उनको वो वहाँ पर बुला लेते हैं।
तो अब ये इन सारी चीजों के ऊपर आपने कोई रोक नहीं लगाई, इसको आपने होने दिया है, तो फिर ये रिश्ते तो खराब होने हैं ना। अब दुर्भाग्यपूर्ण इसलिए है क्योंकि देखिए कुछ भी कहिए, canada है तो एक अच्छी जगह, you know, जिन, जिनके साथ हमारे बड़े अच्छे रिश्ते हो सकते हैं। आ, एक डेमोक्रेसी है, एक लिबरल डेमोक्रेसी है जैसे भारत है, तो रिश्ते बेहतर होने का कोई कारण नहीं है कि ना हो। चाहे वो ट्रेड का मामला हो, चाहे वो राजनीतिक मामला हो, चाहे वो स्ट्रैटेजिक मामले हो, हमारा कोई उस लिहाज से मतभेद नहीं है। लेकिन अगर आप वहां पर बैठ करके भारत के को डिस्टेबलाइज करेंगे तो फिर ये बात तो नहीं स्वीकार हो सकती किसी की से भी।